Hello friends, आज बनाएँगे tomato soup. इसे banana बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाता है। tomato soup बनाने के लिए कम सामग्री का ज़रूरत पड़ता है, तो banana शुरू करते हैं tomato soup. पैन को गैस पे चढ़ा दिए हैं, गरम हो गया है। अब इसमें बटर डाल देते हैं एक चम्मच। बटर को मेल्ट होने देते हैं। बटर मेल्ट हो गया। लहसुन लिए हैं, अदरक, प्याज, तेज़पत्ता। तेज़पत्ता को डाल देते हैं, लहसुन भी डाल देंगे, अदरक को भी डाल देंगे। थोड़ा सा भून लेते हैं। अब इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी थोड़ा सा भून लेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। अब इसमें कटी हुई टमाटर डाल देंगे। 500 ग्राम टमाटर लिए हैं। टमाटर को अच्छे से धोकर काट लिए हैं। अब इसे थोड़ा सा भून लेते हैं। अब इसमें नमक डाल देंगे। एक चम्मच नमक डाल लेंगे। नमक डालने से जल्दी टमाटर पक जाएगा। नमक को अच्छे से मिला देंगे और इसे ढक देंगे। ऐसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। टमाटर सॉफ्ट हो गया, पक गया अच्छे से। गैस बंद कर देते हैं। ऐसे ठंडी होने के लिए छोड़ देते हैं। टमाटर ठंडी हो गया। अब इसे ग्राइंड करेंगे। तेज़पत्ता को निकाल देते हैं। मिक्सर के जार में डाल देते हैं। ऐसे ग्राइंड कर लेते हैं। टमाटर को ग्राइंड कर लिए। अब इसे छान देते हैं। इस तरह से छान लेंगे। इतना सारा पल्प निकला है।
अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। पैन को गैस पे चढ़ा दिए हैं। अब इसमें बटर या तेल नहीं डालेंगे, डायरेक्ट टमाटो प्यूरी डालेंगे। लगातार चलाते रहेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। soup को गाढ़ा करने के लिए अब इसमें कॉर्नफ्लोर डाल लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो पानी डालने समय पानी कम ही डालें। अब इसे ढक देते हैं। बॉयल होने तक पकने देते हैं। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिए हैं, इसे घोल बना लेते हैं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो नहीं भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। soup में बॉयल आ गया है। अब इसमें कॉर्नफ्लोर डाल लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा करके कॉर्नफ्लोर को डालेंगे, लगातार चलाते रहेंगे। अब इसमें एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल लेंगे, इसे अच्छे से मिला देते हैं। एक चम्मच चीनी डाल लेंगे। नमक को कम ही डालेंगे क्योंकि पहले भी टमाटर में नमक डाले थे, इसलिए आधा चम्मच नमक डाले हैं। नमक और चीनी को अच्छे से मिला देते हैं। इसे दो तीन मिनट पकने देते हैं। तीन मिनट पका लिए हैं, गैस को ऑफ कर दिए। अब इसमें एक चम्मच क्रीम डालेंगे। क्रीम को अच्छे से मिला देते हैं। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो मलाई भी डाल सकते हैं। soup बनकर रेडी हो गया। अब इसे सर्व करके दिखाएंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। एक बाउल लेंगे, बाउल में soup को सर्व कर देंगे। देखिए कितना देखने में अच्छा लग रहा है, कितना परफेक्ट बना है। अब इसे थोड़ा सा क्रीम से डेकोरेट कर देते हैं, दिखने में और भी टेस्टी लगेगा। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए। soup बनकर रेडी हो गया। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए और मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।